नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुमार चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Hindi tricks and Masti. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे mahindra finance के लोन के ईएमआई अमाउंट की payment आप अपने मोबाइल से PhonePe ऐप के माध्यम से कैसे करें और इसका क्या प्रोसेस है। इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इसकी पूरी डिटेल जानेंगे। तो अगर आप अपने खुद की या किसी ग्राहक की mahindra finance से ली गई कोई भी फोर व्हीलर या ट्रैक्टर या कोई ऑटो की लोन का ईएमआई payment अपने मोबाइल से करने की सोच रहे हैं तो इसका सबसे आसान तरीका है PhonePe ऐप के ज़रिए payment करना। दोस्तों, कई बार होता क्या है कि हमारे अकाउंट में बैलेंस कम रहने के कारण या किसी अन्य कारण से हमारा लोन की ईएमआई अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक नहीं कट पाता है और जिसके कारण से हमें निर्धारित समय तक लोन की EMI अमाउंट online payment करना होता है और इसके लिए हमें बहुत सारे दुकानों का चक्कर लगाना पड़ता है अपना ईएमआई पे करने के लिए। तो अगर आप PhonePe ऐप का यूज करते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ईएमआई payment की समस्या ख़त्म हो जाएगी और आप अपने मोबाइल से ही mahindra finance की लोन की ईएमआई पे कर सकेंगे। तो आइए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और जानते हैं इसका लाइव प्रोसेस। मगर उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे और भी नए नए वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आप अपने PhonePe ऐप को ओपन करें और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ पे आपको रिचार्ज एंड पे बिल के सेक्शन में यहाँ नीचे में आपको लोन रीपेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जिससे नीचे में आपको बहुत सारे यहाँ पे कंपनियों की लिस्ट दिखाई देगा। आपने रिसेंटली में कोई कंपनी में पे किया है तो वो आपका सबसे ऊपर में आएगा और ऊपर में आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके महिंद्रा सर्च करना है, जिससे आपको ए वाले ऑप्शन में Mahindra and Mahindra financial service limited जो फर्स्ट में मेरा आ रहा है येलो कलर का इसका आइकन है, उसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको लोन अकाउंट नंबर मांगा जाएगा। तो आपने जहां से भी फाइनेंस कराया तो आपको एक लोन अकाउंट नंबर दिया गया होगा, उसी नंबर को आप यहां पे डालें लोन अकाउंट नंबर वाले ऑप्शन में और उसके नीचे मोबाइल नंबर आपका मांगा जा रहा है या फिर व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर, इनमें से दोनों में आप यदि आपका मोबाइल नंबर आप उसमें रजिस्टर करके दिए हैं तो मोबाइल नंबर डाल लें या फिर आपके गाड़ी का जो नंबर है उसे भी आप डाल लें। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ और फिर कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, जिसके बाद यहाँ पे बिल डिटेल में नीचे में कस्टमर नेम आ जाएगा, मतलब जिसके नाम से आपका फाइनेंस हुआ है, जिसके नाम से लोन है, उसका नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं। और फिर इसे आप कंफर्म कर लें कि यही नाम है उसके बाद आपको इंटर अमाउंट वाले ऑप्शन में जितने अमाउंट आपका ईएमआई पे करना है उसे आपको इंटर अमाउंट वाले ऑप्शन में डालना है। तो मैं यहाँ जिस कस्टमर का पे कर रहा हूँ उसका अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये हर महीने पे करना पड़ता है। उसका ई एम आई अमाउंट अट्ठारह हज़ार पाँच सौ है, तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ डालने के बाद प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दे रहा हूँ। और फिर इसमें आपको अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, जिस भी अकाउंट से आपको पे करना है, और फिर पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जिसके बाद आपको अपना यूपीआई पिन को डालना है। यहाँ पे सिक्योरिटी रीजन की वजह से यूपीआई पिन का स्क्रीन में आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ। उसके बाद जैसे ही आप ओके कीजिएगा तो यहाँ पे आपका प्रोसेसिंग payment आएगा। इसके बाद थोड़ी देर तक वेट करना है। देखिए उसके बाद आपका payment सक्सेसफुल हो जाएगा। Your payment of अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये वाज सक्सेसफुल बता रहा है और उसके नीचे में लिखा हुआ आ रहा है your loan repayment will be update within three day, मतलब तीन दिन के अंदर आपका जो है payment हुआ है वो आपका लोन के साथ अपडेट हो जाएगा। उसके बाद व्यू डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपका यहाँ पे लोन नंबर दिखाई देगा। उसके बाद फिर उसके नीचे बिल डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, जिसमें बिल डिटेल में आपको यहाँ पे कस्टमर का नाम भी आ जा रहा है और नीचे payment डिटेल का ट्रांजैक्शन नंबर और B B P S transaction I D आ रहा है। और उसके नीचे आपको यहाँ पे जिस भी अकाउंट से आप डेबिट किया उसके आखिरी के फोर अंक दिखाई देगा और नीचे में यू टी आर नंबर भी आ रहा है। तो इसे आप स्क्रीनशॉट करके अच्छी तरह से सेव करके रख लें या फिर इसका प्रिंट आउट भी निकाल के आप अपने पास रख सकते हैं भविष्य में प्रूफ के तौर पर यूज करने के लिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो को पूरी देखने के बाद अब आप मोबाइल से mahindra finance के लोन के ईएमआई payment कैसे पे करें सीख गए होंगे। अगर इसी तरह की और भी महत्वपूर्ण वीडियो को आप सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी आप हमारे YouTube channel Hindi tricks and Masti को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।